तो आज हम बात करने जा रहे हैं भूशपूर इंडस्ट्री की उस सदाकारा के बारे में जिनों ने काफी जादा तहल का मचाया है और जिनकी हर गाने और हर फिल्मों को फैंस काफी जादा पसंद करते हैं काजल रागवाणी पुछले कुछ दनों से इपने फिल्म की शूटिंग को लेकर काफी जादा व्यस्त है जिहां उन्होंने अपने फिल्म लिट्टी चोखा की शूटिंग खत्मी की उसके बाद वो लंडन भी गई अपने फिल्म की शूटिंग को लेकर और अब वो वापस आ चुकी है और लखनों में फिर से अपने नए फिल्म की शूटिंग कोनों ने स्टार्ट कर दिया है और मांग में सिंदूर और गले में मंगल सूत्र पहने नजर आई है काजल रागवानी पैंस लगातार उनसे ये सवाल पूछ रहे हैं कि खेसारी सर क्यों नहीं दिख रहे हैं इस फिल्म में तो आपको बता दे कि खेसारी लाल यादव इस बार काजल रागवानी के साथ इस फिल्म में नहीं दिखाई देंगे इस फिल्म में वो किसी और आक्टर के साथ दिखाई देंगे और लगादार ही काजल रागवानी अपने नई फिल्म से रिलेटेड कई सारे फोटोज और विडियोज शेयर करती भी दिखाई दे रही है वहीं आपको बता दे कि फैंस को उनकी ये तस्वीरे काफी जादा पसंद आ रही है और फैंस इन तस्वीरों को काफी जादा पसंद कर रहे हैं आपको बता दे कि काजल रागवानी लगातार ही अपने नए नए फोटोज और विडियोज अपने फैंस के साथ शेयर करती रहती है और फैंस भी काफी जादा पसंद करते हैं उनके हर वीडियो को हर पोटो को तो आपको काज़ोल रागवानी की एपिच्छ चैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बिताईए का आप बाकी और खबरों के लिए जड़े रहे हैं हमारे साथ नेक्स्ट नाइन बोश पूरिया के सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई